कैसे हैं आप सब लोग आप लोगों को पता है हमने जनल नौलेज्ज विद्ट स्पैशल रेफेंस टू जेंड के स्टार्ट किया है अपना एक पार्ट या आपका हर एक एक्जाम जो भी आपकी स्टेट कंड़क्ट करवाएगी उसमें आपसे क्वेशन पूछे जाएंगे औ लेकिन आपका मैं यह पार्ट साथ में स्टार्ट कर रहा हूं क्यों कर रहा हूं क्योंकि आपको मैं बता दूँ आपका स्लेबस है यह एक्जाम का अभी तक हम लोग यह पार्ट अपना कवर कर चुके हैं जिसमें आपके जेंड के के जितने भी करंट अफेस थे लोकल इंटरनेशनल लेवल के वह सब हमने कवर किये हैं इंपोर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन पे आपको चार पार्ट मिल चुके हैं यहां पे जो आपको आई बटन देखेगा आप वहां पे क्लिक करें और आपको उस प्लेलिस्ट का आपको मिल जाएगा हमने 73 अमेंडमें पर्सनलिटी जो आपके रिलिजिन पॉलिटेक साइंटेफिक डिस्कवरी जेग्रॉफिकल और स्पोर्ट हिस्ट्री से लिडेटिर जितने भी होंगे उनको करेंगे और यह एक ऐसा टॉपिक नहीं है जो मैं आपको एक वीडियो बनाके सारा कवर करवा दूँ इसलिए इस है रिलिजिन के पॉइंट ऑफ यू से पॉलिटिक से तो वह सारी कवर करवाने की मैं कोशिश करूंगा एक वीडियो में अगर मैं सारी डाल दूंगा तो आपको फाइदा होगा ना मुझे क्यूंकि आपको याद रखना मुश्किल हो जाएगा इसलिए हम इसके कम से कम भी साथ से आठ पार्ट पढ़ेंगे ताकि आप एक एक पार्ट लिमिटेड टाइम डूरेशन का देखें और आपको यह चीज़े याद रहें इसलिए इस पार्ट को आज मैं स्टार्ट कर रहा हूं बात करते हैं कल के क्विस की तो कल के क्विस को शायद से हम मंडे को के बाद हम स्टार्ट कर देंगे Constitution of India तो आपको पूरा तीस मार्ट का यहां पर कवर होगा जिसमें आपको मैं कंफर्म बता दे सकता हूं कि आप 25 प्लस सेक्शन में लेके आएंगे ही आएंगे अगर आप एक्जाम देने जाएंगे आपको कहीं से कुछ भी पढ़ने की जर हो जाएगा तो आपको हर एक टॉपिक पे दो से तीन एमसी की उसकी वीडियो मिलेंगी उसमें आपको मैं हर एक चीज कवर करवा दूंगा तो यह सारी हैडिक मेरी है आप लोगों को सिरफ अराम से पढ़ना है इसके साथ मैं आपको बता दूँ आप लोग जो पहली बार देख रहे हैं वह में हमारे फेस्बुक ग्रूप पे इंस्टाग्राम पे और टेलीग्राम पे जॉइन कर सकते हैं जहां पर हमारा क्विज होता है हर हफ्ते के एंड में और यूट्यूब पे भी आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं जमू कुश्मीर के तकरीबन 22,000 लोग हम से अभी पढ़ रहे हैं जल्दी ही आपका हमारा टार्गेट है एक से दो महीने में ये स्लिपर्स खतम करवा के आपके MCQ उसकी वीडियो के बाद आपको अलग से एक JK Bank की बात कर ले या फिर किसी भी Bank exam की बात कर ले तो उसका आपका स्लिपर्स स्टार्ट हो जाएगा इ एंड के आप जो सबसे पहला नाम यहां पर देख रहे हैं वो है पदमा सचदेव जी पदमा सचदेव जी क्यों पहली personality है जो मैं डिसकस कर रहा हूं यह important है आपके current affairs के respect में भी क्यों respect में है क्योंकि आपको अब मैं बताता हूं इनके बारे में थोड़ा सा यह जो है आप देख सकते हैं जमू कश्मीर की point है बहुत ही यह जादा जो आप कह सकते हैं successful है अपने career में पहली modern woman point है डोगरी language की और इन्हें साहित्य academy award मिला था 1971 में मेरी कविता मेरे गीत के लिए और इसी के साथ इन्हें पदमश्री से भी सम्मानित किया गया है और लेकिन सबसे जादा important क्यों है यह जो आप देख रहे हैं सरस्वती सम्मान इन्हें मिला है अभी थोड़े से time पहले इसकी वज़ा से काफी news में थे अगर आप से पूछे जाए कि इन्हें किसके लिए मिला है तो यह इनकी खुद की autobiography के लिए मिला है जिसका नाम है चिट चिटे तो यह आपको पता होना चाहिए बहुत important है बात करते हैं next आप देख सकते हैं अपने सामने प्रेम नाथ डोगरा जी कौन है basically तो आप लोगों को य उनसे भी शेयर करें ताकि जो लोग कहते हैं कि JNK के लोगों का नाम नहीं है कहीं पर भी तो उन्हें भी पता चले कि जम्मू कश्मीर के लोगों का नाम था और वह बहुत दूर दूर तक था जबकि है भी वह बात अलग आ जाती है कि हम लोग खुद ही उन्हें इतना समा नहीं दे पाते जिसकी वज़ा से वो इतना नहीं लाइम राइट में आ सकते आ पाते जो की वो जिसके हगदार है तो बात करते हैं प्रेमना ढोगरा जी के बारे में तो यह लीडर से जम्मू रीजन से थे जम्मू कश्मीर के जिनोंने टोटल इंटीगरेशन आफ स्टेट का बात की थी इंडिया के साथ बहुत इंपोर्टन है आप लोगों को पता है यह क्यों इंपोर्टन है क्योंकि आप लोगों पता भी थोड़े टाइम पहले ही 370 हटा है और जम्मू कश्मीर पूरी तरीजके से इंडिया में मिल चुका है अब बिना किसी किसी स्पेशल स्टे गर किसे कहा गया है तो यह भी प्रेमनार्थ लोगरा जी को यहां पश्र किसे कहा जाता है लेकिन सब्सक्राइब लोगों को भी नहीं पता होगा इस बारे में और यहां पर यह भी बता दो आपको कि यह जम्मू की जो प्रजा परिशत पार्टी थी 1947 में बनी थी उसके मेंबर से और उसी के साथ इन्होंने जो बनाई थी वो बनाई थी बर्राज मधोग जी के साथ जो अपोस कर रही थी कि पॉलिसी को अगर आपको पूछा जाए तो शेख अब्दुला जी की पॉलिसी को अपोस कर रही थी क्योंकि वो काफी जादा अलग थी इनकी पॉलिसी से तो ये उसके लिए काम कर रहे थे तो most important है आप लोगों वो पता होना चाहिए बात करते हैं next रामनात शास्त्री जी आप देख सकते हैं यहाँ पे अब बात करते हैं रामनात शास्त्री जी थे एक कोन तो ये basically एक professor थे जिने कहा जाता है father of डोगरी अब आप से exam में direct question दो इस तरीके से पुछे जा सकते है पहला question तो ये कि शेरे डुगर किसे कहा जाता है दूसरा आप से ये पूछा जा सकत है जिसे father of डोगरी कहा जाता था ये कहा जाता था आपका रामनात शास्त्री जी को जो की एक डोगरी पोईट से राइटर से एक्टर से इनकी राइटिंग जो थी उन सब वो जितनी भी थी उन्हों की वज़ा से ही डोगरी को national stage पे एक दरजा मिला है और 2001 में उन्हें सहित समानित किया गया था इनकी कुछ books के नाम आपको बता दूं important नहीं है इतने exam में पूछे जाएं लेकिन आपको पता होना जरूरी है हो सके तो आप ये books ले और इसको पड़े ताकि आपके डोगरी कल्चर को भी promote कर सके आप तो ये था बदनामी की च्छाव और बाबा जित हैं क्योंकि ये बहुत ही बड़े कश्मीर के point है राइटर है researcher है और एक senior journalist भी रह चुके हैं लेकिन यहां पर इस सब के साथ अगर मैं आपको बताऊं इनका नाम इतना important क्यों है क्योंकि आपको बता अभी जो थोड़े टाइम पहले award वापसी शुरू ही थी award वापिस देन के लिए कहा था तो आपको बता दूँ यह academy award winner है 1974 के और सहत्य academy award winner है 1975 के तो यह बहुत important है आपके लिए बात करते हैं next भजन सवपूरी जी बजन सवपूरी जी क्यों famous हैं आप लोगोंने इनको काफी जगा पे देखा होगा बहुत सारी news में या फिर अगर कोई बड़ा event ह होता है तो यह वहां पर आपको मौझूद दिखेंगे क्यों important है मैं आपको बता दूँ भजन सवपूरी जी इंडियन instrumentalist है जो की आपको पता होगा क्या बजाते हैं संतूर यह बहुत ही पुराना musical instrument है जो यह बजाते हैं और इसी के साथ 77 इंडियन रिपब्लिक डे जो गया था तो यह आपको पता होना चाहिए आपसे direct exam में पूछा जा सकता है कि भजन सोपूरी जी कौन सा instrument प्ले करते हैं या फिर आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि किसे lifetime achievement award के साथ जम्मो कश्मीर ने समानित किया गया था बात करते हैं next कुंदललाल सैगल अगर आपको मै दशक के सबसे मशूर actors singers में से एक थे और आपको बता दूए जम्मो कश्मीर में है अगर आप Link Road से आएंगे अगर आपको भी जम्मो में Link Road पे आएंगे जो पुरानी बंडी के पास आएगा तो वहां पे आपको दिखेगा एक statue बना हुआ जो बहुत सारे लोगों ने नही नहीं देखा होगा वहां पे लिखा हुआ है केल सैगल रोड तो आपको यह भी पता होगना चाहिए अगर आप जम्मो कश्मीर से है और आपको इन चीज़ों पर प्राउड फील करना चाहिए कि आपकी state से यह लोग निकले है अब बात करते हैं इनके बाने में थोड़ा सा और केल सैगल नाम से मशूर थे यह बहुत ही जादा इंडियन सिंगर और एक्टर थे लेकिन इसी के साथ इन्हें पहला सुपर स्टार माना जाता है हिंदी फिल्म इंडस्ट्री का जो उस समय में कॉलकरता में थी लेकिन अब यह मुंबई में जो आप देखते है आपकी फ आपके जम्मु किश्मीर से थे बात करते हैं नेक्स्ट महरचंद महाजन आप देख सकते हैं मैंने यहां पर इनकी फोटो की जगह एक स्टेंप की फोटो लगाई है ताकि आपको यह चीज याद रहे और आपको एक्जाम में स्ट्राइक करें आप देख सकते हैं यहां पर महर्चंद महाजंजी थे कौन ये Chief Justice थे इंडिया के तीसरे जो Chief Justice थे वो Third Chief Justice थे Supreme Court of India के और इसी से पहले Chief Justice बने से पहले ये दिवान आफ जम्मू कश्मीर थे या फिर आप इसको प्राइम मिनिस्टर भी कह सकते है हरी सिंग जी के टाइम पे और इन्होंने बहुत ही एक मेजर रोल प्ले किया था जब जमु कश्मीर का एकसेशन होना था इंडिया के साथ जब जमु कश्मीर ने मिलना था 1947 में तो यह आपको पता होना चाहिए स्टेंप अगर आपको मैं बोलू तो जो थे पोईट थे कश्मीर से इन्हें कहा जाता है जून या अगर आपसे डिरेक्ट एक्जाम में पूछा जाए नाइटिंगेल ऑफ कश्मीर किसे कहा गया है तो आपको आंसर पता होना चाहिए हाबा खातून जी का हाबा खातून जी इसी के स चाहिए आपसे यह भी पूछा जा सकता है डारेक्टी की लास्ट मुस्ट्रिम रूलर कोन थे कश्मीर के तो आपको इनका नाम भी पता होना चाहिए और आपसे डारेक्ट पूछा जाए नाइटिंगेल ऑफ कश्मीर कोन थी तो वह थी घाबा खातून तो आज की वीडियो आपकी आजाती है इस महीने के एंडिंग में तब भी आपको तकरीबन एक महीने का टाइम मिलेगा फॉर्म फिल करने के लिए उसके बाद एक महीने लगेगा एड्मिट कान आने के लिए और उसके बाद एक महीना लगेगा एक्जाम होने के लिए लेकिन अभी तक चीज बिल्कुल स्लो स्पीड पे प्रोवाइड करने की कोशिच दे रहा हूं कर रहा हूं ताकि आप हर एक चीज पढ़े उसे रिवाइस कर सके और उसे आप अपने दिवाग में रखें आज इसी एक लेक्चर में मैं आपको पचास से साथ वीडियो वो सारे जो popular personalities हैं वो करवा सकता था लेकिन मैंने खुद नहीं करवाई क्यों नहीं करवाई ताकि आप लोग यह चीज याद रखें और अगर आप इसे तभी याद रख पाएंगे जब अगर आप इसे एक limited form में करेंगे एक ही साथ सारे cover करवाने के लिए में नहीं बागना है तो अब आपके बेसिकली जो टॉपिक चलेंगे इसमें वह होगा आपका 73rd amendment of constitution of India और उसी के साथ आपके चलेंगे पॉपुलर नेम्स और परसनलिटी यह साथ साथ में चलेंगे आपको एक हफते में इन दोनों की एक से दो वीडियो मिलती रहें है पंचायती राज भी जल्दी स्टार्ट हो जाएगा और आपका जो constitution of India है उसके बाद हम इस पर आएंगे लेकिन यहां पर आपको मैं एक और चीज़ बता दू जो हम constitution of India करेंगे वो हम पूरा exam point of view से करेंगे जिसमें आपके maximum mcqs जो होंगे वो cover हो सके बिलकुल detail में आ आपको सिरफ उतनी चीज़ें ही करनी है क्योंकि यह सिरफ सब पार्ट है आपकी अलग से section नहीं है तो hardly इसके दो से तीन question ही आपको exam में देखने को मिलेंगे तो आपको उतना cover करवा दिया जाएगा जिससे आप 2-3 question आसानी से attempt कर सकें तो आज के lecture में सरफ इतना ही जो लो करके आया हूं आप लोगों बता दूं तो चलिए आज के lecture में सिर्फ इतना ही रखते हैं मिलते आप लोगों से कल ने lecture के साथ ओके गाइस